Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 85 प्लस मार्क्स आपको आईबीपीएस इंटरव्यू में कैसे लेके आने हैं। दोस्तों करीब 20,000 स्टूडेंट्स का जो है मेंस में सिलेक्शन हो गया है, मतलब मेंस का उनका क्लियर हो गया है और 10,000 के करीब जो है मार्केट में वैकेंसी है। तो इसका मतलब ये है कि हर दो में से एक बच्चे का सिलेक्शन होना है और ये तभी हो पाएगा जब आप इसको अच्छे से मास्टर करोगे, क्योंकि बाकी प्रोसेसेस तो वैसे भी कंप्लीट हो चुकी हैं, तो यही है जो अब आपके हाथ में है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अपना छोटा सा एक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। ये मेरा नाम है, मैं पीओ था ओबीसी बैंक में, जो कि अब पीएनबी बन चुका है। उससे पहले मेरा पीओ में सिलेक्शन हुआ था बैंक ऑफ बड़ौदा में, उससे पहले पीओ आरआरबी सर्व हरियाणा ग्रामीण बैंक में, SSC CGL 15 और 16 मैंने क्रैक किया। प्रेजेंटली मैं Ministry of Defence में काम कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस इंटरव्यू का पर्पस क्या होता है। दोस्तों पर्पस जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर पर्पस पता है तो हमें ये पता है कि हमें करना क्या है, वो क्या देखना चाह रहे हैं, एग्जैक्टली वही चीज़ें हम वहाँ पे प्रेजेंट करेंगे। तो देखिए दोस्तों रिटर्न में ना मोस्टली वो चीज़ें आपकी क्वांटिटेटिव स्किल्स चेक कर चुके हैं, रीजनिंग स्किल्स चेक कर चुके हैं, बाकी सारी स्किल्स चेक कर चुके हैं, बट एज अ पर्सन आप कैसे हो ये उनको नहीं पता। और ये पता करने के पैरामीटर क्या है, पैरामीटर है कि आपकी नॉलेज कैसी है, आपका एटीट्यूड कैसा है, आपका बिहेवियर कैसा है, आपकी रीजनिंग स्किल्स कैसी हैं। रीजनिंग वो वाली रीजनिंग नहीं जो हम एग्जाम के अंदर करके आए हैं अभी, रीजनिंग स्किल्स वो कि आप किसी चीज़ के पीछे क्या रैशनल देते हैं, क्या रीजनिंग लगाते हैं, वो वाली। एनालाइज कैसे करते हैं सिचुएशन को, मैनेज कैसे करोगे अगर कल को कोई इश्यूज होते हैं, तो वो मैनेजमेंट स्किल्स जानना चाह रहे हैं। और इन सब का जो एक पर्पज़ है ना, वो ये जानना है कि आप कितने अच्छे ऑफिसर बन सकते हैं। तो पर्पज़ हम बात कर चुके हैं, अब देखते हैं कि पार्ट्स क्या हैं इंटरव्यू के। देखिए दोस्तों सबसे जो इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है आप खुद, और उसके बाद ये तीनों को हम एक में ही क्लब कर देते हैं। और जो आपके बारे में जो क्वेश्चन होंगे और आपके बारे में जो भी जितनी जानकारी होगी वो 60 टू 70% जो है वो इंटरव्यू के स्कोर को इफेक्ट करेगी, ठीक है। और ये जो नॉलेज है ये खाली 30 से 40%, और ये भी थोड़ी एग्जाजरेटेड फिगर है, क्योंकि बेसिकली ये जीके आपकी चेक हो चुकी है, करंट अफेयर आपके चेक हो चुके हैं, बैंकिंग आपकी चेक हो चुकी है, बट अब वो ये कंफर्म करना चाह रहे हैं कि आप कोई मग्गू टाइप इंसान तो नहीं है कि आपने बस क्रैम कर लिया बट आपको कंसेप्ट की कोई समझ नहीं है। तो सिर्फ वो चीज़ एश्योर कर रहे हैं कि आपको वो जो चीज़ अभी तक करके आए वो आती है या नहीं आती है, वो क्लैरिटी है या आपने घोट रखा है, इसका सिर्फ इतना ही रोल है। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा कोई बड़ा डिफरेंस नहीं होने वाला, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंस होने वाला है। ये इसको सपोर्ट करेगा बस, इससे ज़्यादा इसका कोई रोल नहीं है। तो चलिए आगे देखते हैं। देखिए दोस्तों एक गोल्डन रूल होता है इंटरव्यू को क्रैक करने का। देखिए इंटरव्यूअर का जो दिमाग है ना वो फ्री बर्ड है, उसके दिमाग में हजारों क्वेश्चन हो सकते हैं। अगर आपने उसको फ्री छोड़ दिया, मतलब कि उसको जो पूछना है पूछ सकता है, तो ये मान के चलिए उसके हजारों क्वेश्चन का आपके पास हो सकता है आंसर ना हो। और ये क्वाइट पॉसिबल है ये चीज़ कि हर किसी के जो सवाल हैं वो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है हर किसी को आंसर कर पाए, वो क्या पूछना चाहता है, क्या जानना चाहता है। तो उसका एक सोल्यूशन होता है कि आप अपने आंसर्स में ना कुछ हिंट्स थ्रो करो, कुछ ना थोड़ा थोड़ा छोड़ते रहो, कुछ कुछ ऐसी बातें बोल दो, कुछ कुछ ऐसे वर्ड्स बोल दो जिसके बाद आपसे वो क्वेश्चन पूछे उन्हीं बातों के बारे में जो आपने पहले से प्लान कर रखी है। जैसे कि आपसे कहा जाता है कि, कि आप अपनी इंट्रोडक्शन दो, इंट्रोडक्शन के अंदर ही कुछ एक दो चीज़ें ऐसी बोल दो कि आपको पता है कि उनके ऊपर सवाल पूछे जाएंगे। ये कुछ वैसा ही है कि जैसे आप कभी-कभी अपने दोस्तों से बात करते हो या घर वालों से बात करते हो तो वो कहते हैं कि यार कुछ चाहता है क्या, कुछ मतलब चाहिए क्या तुझे, क्यों इस तरह की बातें बोल रहा है। मतलब आपने एक दो वर्ड ही बोले होते हैं, पूरी बात नहीं बताते, आप छोटा सा कुछ हिंट उसके अंदर थ्रो कर देते हो जिससे वो आपसे पूछते हैं कि भाई हाँ क्या हुआ है। तो उसी तरह से ना आपको इंट्रो में आप छोड़ सकते हो इस तरह के एक दो हिंट्स। आपसे पूछी जाती है आपकी स्ट्रेंथ क्या है, उसके अंदर एक दो चीज़ें ऐसी छोड़ दीजिए। वीकनेस पूछी जाती है, वीकनेस के अंदर छोड़ दीजिए। या फिर हो सकता है मान लो ये तीनों ही तीनों ही चीज़ें आपसे नहीं पूछी गई, तो आपको जैसे ही कोई अपॉर्चुनिटी मिले उस अपॉर्चुनिटी को यूज़ करो और वो तो हिंट्स को ना उसके अंदर थ्रो कर दो। हिंट कैसे थ्रो करनी है वो वीडियो में हम आगे बात करेंगे, क्योंकि वो एक पर्सपेक्टिव है सोचने का कि कैसे आपको वो बात बोलनी है कि वो गलत भी ना हो और आप ट्रैप भी ना हो और आप इंटरव्यूअर को वहाँ लेके आ पाओ जहाँ पे आप कंफर्टेबल हो, जो आपकी आ, कह सकते हैं कोर कॉम्पिटेंसी है, आपकी एक्सपर्टीज है वो एरिया। दूसरा एक गोल्डन रूल है कि कोई भी चीज़ जो पढ़ रहे हो ना वो डिटेल में पढ़ो, क्योंकि होगा क्या, जो भी आप जवाब दोगे उसके बाद ना उसके बाद डीपर क्वेश्चन हो गए। जैसे आपसे कोई एक चीज़ पूछी गई, उसको एक्सप्लेन करने के लिए आपने एक वर्ड यूज़ कर लिया एक्स, अब एक्स को पूछेंगे वो कि एक्स क्या है, अब एक्स को एक्सप्लेन करने में आपने एक वर्ड यूज़ किया वाई, अब वो वाई पे क्वेश्चन पूछेंगे। तो जो भी चीज़ें पूछी जाएंगी वो लाइन से एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक ऐसे पूछी जाएंगी। इसीलिए आपने देखा होगा कि कोई कोई जब इंटरव्यू दे के आते हैं तो उनसे पूछा जाता है कि भाई सिर्फ मनी के ऊपर ही दस क्वेश्चन पूछ लिए, करेंसी के ऊपर ही तीन क्वेश्चन पूछ लिए। आप सोचोगे यार क्या इंटरव्यूअर के पास कुछ और है नहीं? ऐसा नहीं है कि उसके पास कुछ और नहीं है, वो एक आंसर दिया गया, आंसर में फर्दर उससे पूछा गया, फर्दर उससे पूछा गया, तो इस तरह से ना चेन में चलती है। तो जो भी प्रिपेयर करो, जो भी बोलो, उसको थोड़ा डीप में प्रिपेयर करो, ठीक है। अब चलते हैं आपकी पर्सनल लाइफ के ऊपर। जैसे कि सबसे पहली चीज़ है आपका नाम। आपके नाम का मीनिंग आपको पता होना चाहिए। बड़ी ही बेसिक सी चीज़ है कि आपको अपने नाम का मीनिंग नहीं पता तो आपकी वो अनअवेयरनेस दिखती है, ठीक है। आप अवेयर नहीं है चीज़ों को लेके। कोई फेमस पर्सनैलिटी है आपके नाम की, आपके ही नाम से कोई हिस्टोरिकल, कोई मिथोलॉजिकल कोई फिगर रही है, कोई पर्सन रहे हैं, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। चार से पांच लोग और एटलीस्ट जो लोग पॉपुलर हैं, जैसे किसी का नाम अगर मनमोहन है तो मनमोहन के नाम से कौन सबसे ज़्यादा पहला दिमाग में क्या रिकॉल वैल्यू आती है आपके, मनमोहन सिंह, तो उनके बारे में पता होना चाहिए। Little bit knowledge about them, सभी के बारे में चार पांच लोगों के बारे में बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो गेदर कर लो।
फैमिली, देखिए आपकी फैमिली के बारे में वो इसलिए नहीं जानना चाहते कि उनको उनसे मिलना है या कुछ करना है, वो बेसिकली आपको जानना चाहते हैं उनके थ्रू। अब जैसे सबसे पहले उठा लेते हैं कि आपके फादर के बारे में पूछ सकते हैं, वो वर्किंग है नॉन वर्किंग है, क्या उनकी जॉब है। अगर जॉब किसी पर्टिकुलर फील्ड में है, मान लो वो रेलवे में है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि ब्रॉड गेज क्या होता है, नैरो गेज क्या होता है, तत्काल बुकिंग क्या होती है, कुछ भी ऐसी इस तरह का जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। या फिर उनकी किस डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं उससे रिलेटेड कुछ नया मार्केट में अभी आया है, आप उनकी जॉब को पसंद करते हैं कि नहीं करते, करते हो तो क्यों नहीं करते हो, और नहीं करते हो क्यों नहीं करते, क्या आप उनको फॉलो करते हो, क्या आपके वो रोल मॉडल हैं। रोल मॉडल का एक स्पेसिफिक क्वेश्चन अलग से ही पूछा जा सकता है कि आपके रोल मॉडल हैं कौन। तो आपके फादर को जनरली एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप उनको रोल मॉडल बताएं, बट अगर ये बोल रहे हो तो आपके पीछे उसकी जस्टिफिकेशन होनी चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि यही हो। वो पूछ सकते हैं कि उनके बारे में पांच क्वालिटी बताओ, पांच बतानी ज़रूरी नहीं है, दो तीन चार अपनी प्रिपेयर कर लो, हो सकता है वो पूछी जाए। वो वर्किंग है तो भी पूछी जा सकती है, नॉन वर्किंग है तो भी पूछी जा सकती है। सेम क्वेश्चन ना इन तीन लोगों के बारे में तैयार कर लो। मदर के बारे में पूछे जा सकते हैं, आपके सिबलिंग के बारे में पूछे जा सकते हैं। अगर आपके सिबलिंग ने कुछ बड़ा उखाड़ लिया है, मतलब बहुत कुछ अच्छा कर रहे हैं वो, तो आपसे पूछा जा सकता है कि भैया आपने क्यों नहीं किया वो काम। तो मतलब इस क्वेश्चन को भी आंसर आप रेडी रखना। बट अगर हाँ वो नॉर्मल है तो आप जस्टिफाई कर सकते हो कि उसका उसमें इंटरेस्ट था, मेरा इसमें इंटरेस्ट था, तो वो जस्टिफाई हो जाती है। बेस्ट फ्रेंड की भी आप प्रिपेयर करके रखना। एक दो लोगों से हमारे टाइम में पूछा गया था कि अपने दोस्त की चार क्वालिटीज़ बताइए। तो बेसिकली आपको वो एनालाइज करना चाहते हैं कि आप लोगों को कैसे एनालाइज करते हैं, आपको वो देख रहे हैं कि आप लोगों को कैसे देखते हो, क्योंकि बैंकिंग में यही सारा खेल है, ठीक है। उसके बाद ये जो सारे क्वेश्चन जो कॉमन है इनके बारे में, वो है इनका प्रोफेशन और उनके बारे में चार पांच क्वालिटीज़। उसके बाद आपकी स्टडी पे आ जाते हैं। स्टडी पे आपने स्कूलिंग, आपने क्या पढ़ा, कहाँ, मतलब क्यों पढ़ा, वही सब्जेक्ट क्यों पढ़ा, कहाँ से पढ़ा, ये सब आंसर आपके तैयार होने चाहिए। बेसिकली इस वीडियो में ना हम ओवरव्यू लेंगे कि क्या-क्या चीज़ें करनी है, उसके बाद डिटेल में हम इन्हीं टॉपिक्स को अलग से कवर करेंगे कि आपको क्या बोलना है, उनके आंसर क्या बोलने हैं। मैं ओवरऑल आपको पर्सपेक्टिव इस वीडियो में बता दे रहा हूँ। उसके बाद सेम कॉलेज स्कूल से क्या पढ़ा, क्यों पढ़ा वही और कहाँ से पढ़ा। उसके बाद अगर मिसमैच ऑफ स्ट्रीम्स है, मान लीजिए आपने ट्वेल्थ करी थी नॉन मेडिकल से, उसके बाद आपने ग्रेजुएशन में ले ली आर्ट्स, क्योंकि किसी ने कहा कि शायद अगर आपको यूपीएससी की तैयारी करनी है तो आर्ट्स बेनिफिशियल है, तो आपका वो जस्टिफिकेशन रेडी होना चाहिए कि आपने जो है ये मिसमैच क्यों क्रिएट किया। वो जस्टिफाई नहीं कर पाओगे ना तो आप इरेशनल पर्सन वहाँ पे प्रूव हो जाते हो। कोई भी गैप ईयर है आपका तो वो गैप ईयर क्यों था, उसको जस्टिफिकेशन उसकी रेडी होनी चाहिए। <clears throat> उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है आप कहाँ से बिलोंग करते हो, वो आपका बर्थ प्लेस, होम टाउन, आप जो भी कहो उसको।
अगर तो वो फेमस है तो सबसे पहले पता होना चाहिए आपको क्यों फेमस है। जैसे कि कोई कुरुक्षेत्र से अगर है तो कुरुक्षेत्र से रिलेटेड आपके दिमाग में क्या जाएगा, महाभारत। महाभारत से रिलेटेड क्या जाएगा, गीता। गीता से रिलेटेड क्या जाएगा, कृष्णा। कृष्णा, कौरव, पांडव, कुछ भी पॉसिबल चीज़ वो आपसे पूछ सकते हैं। मतलब हो सकता है उनके दिमाग में पहली चीज़ महाभारत से रिलेटेड द्रौपदी जाए, ठीक है। तो वो जो एक इंसिडेंट हुआ था, एक मेन इवेंट हुआ था जिसके ऊपर पूरी महाभारत हुई थी, वो क्यों हुआ था, उसके कॉन्सिक्वेंसेज क्या थे, क्या वो अवॉइड किया जा सकता था, मतलब बेसिक से सवाल है। वो आपको ये चेक कर रहे हैं कि आपकी अवेयरनेस चीज़ों के बारे में कितनी है। उसके बाद हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस आपकी जगह की, मान लो आप जिस जगह से हो, जैसे पानीपत से हो आप, तो वहाँ की हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस क्या है, वहाँ वॉर हुई थी, उन वॉर के बारे में थोड़ा डिटेल में पता होना चाहिए। हो सकता है जो बंदा वेस्ट बंगाल से हो उसको पानीपत के वॉर के बारे में ज़्यादा ना पता हो, कोई बात नहीं है, बट आप पानीपत से बिलोंग करते हो, वहाँ इतनी बड़ी हिस्टोरिकल चीज़ें हुई है तो आपको उनकी डिटेल नहीं पता, इसका मतलब आप अनअवेयर हो, ठीक है। वो क्यों हुई, उनका प्रेजेंट इफेक्ट क्या है, क्या उन जो वॉर हुई थी उनका प्रेजेंट इफेक्ट क्या है, अभी तक कुछ है ऐसा, या फिर क्योंकि देखिए इंटरव्यूअर का मन ना, मतलब उसके मन में जो आए ना वो आपसे पूछेगा, जो उसके आज तक के ख्यालात थे कि चलो उसने वो कश्मीर नहीं गया और आप कश्मीर से हैं तो पूछ लेगा अरे वहाँ क्या होता है इतना ज़्यादा, उसको हम क्यों वो करते हैं, टेररिज्म क्या ग्राउंड लेवल पे है, क्या हर आदमी इस तरह से सोचता है, मतलब कुछ भी वो पूछ सकता है। उसके बाद एक सॉरी पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस आपके स्टेट की, जैसे स्टेट की या होम टाउन की, अगर कोई बड़ा लीडर आपके एरिया से, आपके सॉरी होम टाउन से अगर आता है तो वो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। एमपी एमएलए आपके प्रेजेंट में कौन हो, ये कौन है, ये आपको पता होना चाहिए। इकोनॉमिकल सिग्निफिकेंस, जैसे आपकी अगर सिटी जो है वहाँ अगर माइनिंग होती है, माइनिंग के लिए जाना जाता है, या फैक्ट्रीज़ के लिए आपको जाना जाता है, या फार्मिंग के लिए आपको जाना जाता है, तो वो आपको पता होना चाहिए। उसी जगह की आपको जियोग्राफिकल सिग्निफिकेंस भी पता होनी चाहिए। अगर आप हिली एरिया में है तो हो सकता है आपने शिमला कहा, उसके दिमाग में हिली एरिया आया और उससे रिलेटेड इंटरव्यूअर पैनल ने कुछ भी पूछ लिया। राजस्थान से बोला तो डेजर्ट उसके दिमाग में गया तो उससे रिलेटेड कुछ पता होना चाहिए आपको। आपके एरिया की चैलेंजेस क्या हैं, पॉजिटिव्स क्या हैं। उसी तरह से सेम क्वेश्चन जो हम ऊपर होम टाउन के बारे में पढ़ रहे थे वही आपके होम स्टेट के बारे में भी लागू होते हैं। Historical, political, economical, geographical significance आपको पता होनी चाहिए आपके स्टेट की। फेमस किस वजह से है, आपके स्टेट की फॉर्मेशन कब हुई, आपका इंडिपेंडेंस के साथ ही स्टेट बन गया था या उसके बाद अलग से बना था, बाइफर्केशन, ट्राइफर्केशन के साथ हुआ था। लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में पता होना चाहिए कितने मेंबर हैं, आपका सीएम कौन है, एमएलए कौन है, लास्ट सीएम लास्ट एमएलए कौन है। ये सब चीज़ें आपकी ये दिखाती हैं कि आप अवेयर हो चीज़ों को लेके, ओवरऑल आपको पता होता है। उसी तरह से जैसे लेजिस्लेटिव असेंबली का है तो उसी तरह पार्लियामेंट का पता होना चाहिए कि आपके स्टेट से कितनी सीट्स हैं पार्लियामेंट की, आपका एमपी कौन है, आपका प्रीवियस एमपी कौन था।
उसके बाद आपके बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज़ और होती है, हॉबी। देखिए, कोशिश करिए कि आपकी जो हॉबीज़ हैं वो जेन्युइन हो, क्योंकि अगर जेन्युइन नहीं होंगी तो आप फंस जाओगे, दूसरे तीसरे सवाल के बाद ही आप ट्रैप हो जाओगे। और दूसरा, अगर आपने बोल दी जैसे कि आपकी क्रिकेट एक हॉबी है, तो आपको पता होना चाहिए उसका जेनेसिस कहाँ से हुआ था, किस कंट्री से स्टार्ट हुआ था, उसके बारे में बेसिक टर्मिनोलॉजीज पता होनी चाहिए, फेमस प्लेयर्स के बारे में कुछ कुछ पता होना चाहिए। जो भी आप हॉबी या कोई गेम बोलो तो इंडिया का उसके साथ क्या रेलेवेंस चल रहा है, इंडिया लेवल पे उसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, उसमें क्या चल रहा है, उससे रिलेटेड कुछ करंट इवेंट कुछ हुआ है क्या। जैसे अभी रेसलिंग को लेके अगर आप रेसलिंग से रिलेटेड कुछ बात बोल देते हो तो रिसेंट में डब्ल्यू एफ आई का क्या चल रहा है, कुछ खिलाड़ियों ने कुछ आरोप लगाए हैं, उसके बारे में आपका क्या कहना है, कैसे उसको रिजोल्व करोगे, ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। अगर नहीं है आपकी कोई हॉबी जेन्युइन तो आप स्क्रिप्ट करो, बट स्क्रिप्ट करो ना तो उसको डिटेल में करो, डिटेल में नहीं करोगे ना तो आप ट्रैप में आ जाओगे। तो मतलब ऐसा होना चाहिए कि उस हॉबी के बारे में आपको कम से कम 10 20 30 क्वेश्चंस के आंसर पता हो, आप गूगल कर लो उनको, उससे रिलेटेड विकीपीडिया सर्च कर लो, सारे सवाल आज के दिन गूगल पे अवेलेबल है। तो नहीं है तो क्रिएट करो, कोशिश करो कि कोई क्रिएटिव हॉबी हो, क्योंकि क्रिएटिव होगी ना तो पैनल के दिमाग में स्ट्राइक करेगी, उससे पूछ उससे रिलेटेड वो 6 से 7 क्वेश्चन पूछ सकता है। और इतने अगर क्वेश्चन आपको एक टॉपिक से जो आपने अच्छा प्रिपेयर किया उससे आगे, तो आपके लिए तो मतलब विन विन सिचुएशन हो जाएगी हर चीज़ में। अच्छा, प्रिपेयर ऑल पॉसिबल क्वेश्चन कि ये हॉबी आपके लिए कैसे यूज़फुल है, बैंक के लिए वो हॉबी कैसे यूज़फुल है, ये आंसर आपको तैयार करने पड़ेंगे, क्योंकि अमूमन ये सवाल वहाँ पे पूछे जाते हैं। उसके बाद हो सकता है कि आप फ्री टाइम में क्या करते हो ये पूछा जाए, बट उसका यही मतलब होता है कि आपकी हॉबी बताओ, ये इनडायरेक्टली वही पूछ रहे हैं, same thing they are asking. उसके बाद एक जनरल चीज़ें होती है कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है। वो हो सकता है बोले कि आपकी 2 स्ट्रेंथ बताओ, 3 बताओ, 5 बताओ, बट कहीं ना कहीं आप 2 3 4 तैयार कर लो, वही बता दो, कोई आपसे दोबारा ये नहीं पूछने वाला कि आपने 5 क्यों नहीं बताई। अगर पूछ भी ले तो उसको बोलो कि यार आ, आ, यार नहीं <laughs> अगर वो पूछे तो कि सर अभी के लिए मैं इतनी रिकॉल कर पा रहा हूँ, तो वो उससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला उनको। कोशिश करिए कि ये जो स्ट्रेंथ है वो आपकी जेन्युइन हो, और नहीं है तो उनकी डिटेल में स्क्रिप्ट तैयार कर लो, क्योंकि जब आप बोलोगे आपकी स्ट्रेंथ है तो आपसे क्वेश्चनिंग होगी उसके लिए। जो भी स्ट्रेंथ बोलोगे उसके 2-3 रियल लाइफ एग्जाम्पल होने चाहिए कि कौन से वो एग्जाम्पल हैं वो प्रूव करते हैं कि वो आपकी स्ट्रेंथ है। जैसे कि आपने पूछा, आपने कहा कि मेरी कम्युनिकेशन एक अच्छी स्ट्रेंथ है, बट वो आपकी लाइफ में कहीं पे उस कम्युनिकेशन का आपने क्या यूज़ किया, आपने कोई चीज़ लीड करी, आप किसी मार्केटिंग कैंपेन में गए, या कुछ तो आपने किया होगा ना जो आपकी स्ट्रेंथ को दिखाए। और दूसरा, कम्युनिकेशन आपकी स्ट्रॉन्ग, आपने बोल दी कम्युनिकेशन मेरी स्ट्रॉन्ग है क्योंकि मैं बैंकिंग में जाऊंगा, तो आपने वो पॉजिटिव एंगल से सोच लिया, बट आपकी बातों से लग नहीं रहा कि आपकी कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग है, तो वो नहीं होना चाहिए, वो आपके कैरेक्टर और अपनी लाइफ के साथ मैच होनी चाहिए। और दूसरा, एक गलती जो अक्सर बच्चे करते हैं, वहाँ भगवान बनने की कोशिश ना करो, स्ट्रेंथ के नाम पे कुछ भी मत पेल दो कि भैया मैं तो ये हूँ, मैं तो वो हूँ, मैं तो बहुत ही इमोशनल हूँ, मैं तो बहुत ही अच्छा हूँ, मैं तो किसी को भी देख के, गरीब को देख के मेरा मन तरस जाता है, वो सब बातें मत करो, वो टू मच एग्जैजरेशन होगी, वो नेगेटिव पॉइंट चला जाएगा। बैंक एक कमर्शियल इंस्टीट्यूशन है जहाँ प्रॉफिट लॉस खेला जाता है, जहाँ प्रॉफिट लॉस से फ़र्क पड़ता है। आप अगर इतने दयालु किस्म के होंगे तो आप बैंक का नुकसान कर बैठोगे, तो इतना भी भगवान वहाँ पे नहीं बनना है। सेम वीकनेस के बारे में जो ऊपर बताइए, सारे पॉइंट वीकनेस पे भी लागू होते हैं। सिर्फ एक या दो वीकनेस ही बताइए, जरूरी नहीं है उसने दस बोल दी तो आप दस वीकनेस बनाने में बैठ गए वहाँ पे, ऐसा नहीं है, एक दो बताओ और सर अभी के लिए इतना ही रिकॉल कर पा रहा हूँ मैं। दूसरा, ये जो वीकनेस है ना वो बहुत ज़्यादा डिजास्ट्रस नहीं होनी चाहिए। मैं लेजी हूँ सर, मैं काउंटिंग में मिस्टेक कर देता हूँ, मेरे को सर काम करने में कोई मज़ा नहीं आता, तो इस तरह की चीज़ें मत बोलिए कि वो आपके लिए टू मच डिजास्ट्रस। थोड़ा मोड़ा नेगेटिव आप बोल सकते हो सर कम्युनिकेशन मेरी वीक है, बट वो दिखनी चाहिए कि वीक है। तो उस पर जैसे ही आप ये बोलोगे कि आपकी कम्युनिकेशन वीक है तो आपसे अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा कि what you are doing to improve them. तो दो तीन चीज़ें ऐसी होनी चाहिए कि आपकी बात को सपोर्ट करें कि आप अपनी कमियों को इम्प्रूव करने के लिए क्या कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कम्युनिकेशन वीक है तो आप भाई मैं कम्युनिकेट करने की कोशिश करता हूँ, मैं एंगेजिंग होने की कोशिश करता हूँ, अनजान लोगों से बात करने की कोशिश करता हूँ, तो यहाँ से आप दिखाते हो कि आप अपनी कमियों को इम्प्रूव करने में बिलीव करते हो। उसके बाद अब आते हैं कि कुछ क्वेश्चन होंगे जो आप you oriented होंगे। आपका कुछ बातें हम इनमें से कर चुके हैं ऑलरेडी। सिटी, स्टेट, रिलीजन के बारे में आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या आपकी लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आपकी फैमिली फ्रेंड ये हो चुका है, एजुकेशनल बैकग्राउंड हो चुका है, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Other examination you are attempting, ये बहुत ज़रूरी सवाल है क्योंकि बैंक में जो लोग जाते हैं और उसके बाद एसएससी में चले जाते हैं, तो ये इस आंसर के लिए तैयार रहो। ग्रेजुएशन से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तीन एग्जाम्पल मैंने बनाए हैं, कॉमर्स स्ट्रीम से हो, इंजीनियरिंग से हो या ह्यूमैनिटीज़ से हो। देखो सबसे पहले तो अगर कॉमर्स से होना तो क्योंकि आपके फील्ड से रिलेटेड ही जॉब है तो डीप क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, तो अगर आप जेनरिक आंसर दोगे ना तो वो सफिशिएंट नहीं होंगे। अब बीटेक वाला उस चीज़ के बारे में थोड़ा सा जानता है चलता है, बट कॉमर्स का बच्चा हो कि आप अगर उसके बारे में बेसिक बेसिक चीज़ें भी नहीं जानते तो वो एक नेगेटिव पॉइंट बन जाता है आपके लिए। इंजीनियरिंग वालों का थोड़ा मोड़ा जो है आप सरफेस लेवल क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे मेरे से टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक के बीच में डिफरेंस पूछा गया था, फोर स्ट्रोक इंजन के बीच में। और सबसे ज़रूरी क्वेश्चन जो होता है why banking, आप इंजीनियरिंग करके आए हो तो बैंकिंग में किस लिए आए, ये आंसर आपका तैयार होना चाहिए। ह्यूमैनिटीज़ वालों से जनरली एक्सपेक्ट किया जाता है कि भैया ये तो यूपीएससी फोड़ने के लिए पैदा हुए हैं, तो वो पूछेंगे कि आपसे बैंकिंग क्यों कर रहे हो, ये क्यों नहीं कर रहे यूपीएससी। और आपकी स्ट्रीम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि आर्ट्स बैकग्राउंड से हो तो आपने वो जो आपकी स्ट्रीम है उसका क्या यूज़ किया, वो आपने क्यों छोड़ दिया, उसमें फर्दर परस्यू क्यों नहीं किया, पीएचडी क्यों नहीं करी, तो उन आंसर के लिए तैयार रहो। अगर आपका कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो पूछा जाएगा क्यों छोड़ रहे हो, आपकी जॉब प्रोफाइल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ पूछ सकते हैं। एक ये सबसे फेवरेट क्वेश्चन होता है उनका, why should we hire you. यहाँ पे आप हिंट थ्रो कर सकते हो कि कुछ ऐसी बात बोल सकते हो कि उसके आगे फर्दर क्वेश्चन हो और फिर आपको वो फॉलो अप क्वेश्चन के लिए तैयार रहना चाहिए। How you How your schooling, graduation stream, job experience hobby. हाँ, ये पूछ सकते हैं कि ये सारी चीज़ें बैंक को कैसे मदद करेंगी। आपने स्कूलिंग करी है, मान लो मतलब नॉन मेडिकल मेडिकल से आपने इलेवन ट्वेल्थ करी है, तो वो कैसे हेल्प करेगी। आपकी ग्रेजुएशन में आपने मान लो आर्ट्स करी है तो वो आपको कैसे हेल्प करेगी बैंक को। जॉब आपने करी है, मान लो आ, मान लो सिनेमा में आपने जॉब करी है तो आपकी जॉब के एक्सपीरियंस का आप क्या यूज़ करोगे। आपकी हॉबी कुछ है तो उसका क्या यूज़ करोगे। मतलब बैंक को लेके वो कंसर्न है कि कोई भी चीज़ जो आपके अंदर है वो बैंक को कैसे हेल्प करने वाली है। उसके बाद योर ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चंस, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने लग गए हैं, ये टिपिकल क्वेश्चन नहीं है। आपका ओपिनियन क्या है किसी भी रिलीजन के ऊपर, पूजा वूजा में आप बिलीव करते हो कि नहीं करते, भगवान में आपका विश्वास है कि नहीं, वो पूछा जा सकता है। पॉलिटिकल इंक्लिनेशन पूछा जा सकता है, ये तीनों पार्टियों के बारे में आपके क्या फीडबैक है, मतलब क्या आपके ओपिनियन है। किसी भी पार्टी के बोल देंगे कि इसके पॉजिटिव ओपिनियन, पॉजिटिव पॉइंट बताओ दो, किसी के पूछ लेंगे तीन नेगेटिव पॉइंट बताओ, तो ये सब आपको पता होना चाहिए, नहीं तो थोड़ा बहुत तैयार कर लो, बट कोशिश करो कि इसमें ना न्यूट्रल रहना है अपने को। हाँ, हमें कोशिश ये करनी है कि किसी भी पार्टी को हम सीधा सीधा ब्लाइंडली ना फेवर करें, वहाँ पे थोड़ा सा ना अपना एक न्यूट्रल स्टैंड जो है ना वो मेंटेन करना है, ना कि हमें इंक्लिनेशन ज़्यादा दिखाना है। दूसरा आपसे पूछा जा सकता है, ये बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है उनका, प्राइवेटाइजेशन और पब्लिक सेक्टर के बीच में आप किसको चूज़ करते हो, इसके पॉजिटिव बताओ, इसके पॉजिटिव बताओ, इसके नेगेटिव बताओ, इसके भी नेगेटिव बताओ। खास करके जो क्वेश्चन आपको प्रिपेयर करना है ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वो पब्लिक सेक्टर बैंक में बैठे हैं, 90% लोगों का इंक्लिनेशन है कि वहाँ पे पब्लिक सेक्टर होने चाहिए, मर्जर के भी खिलाफ बहुत से लोग हो सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर करके जाना कि आप बैंकों को मर्जर के आप उसके खिलाफ हो या सपोर्ट में, सपोर्ट में हो तो क्यों, खिलाफ हो तो क्यों। एफडीआई के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कोई भी करंट इवेंट का टॉपिक पूछा जा सकता है, जैसे रस, रशिया की वॉर हो रही थी तो उसके बारे में ऊपर ऊपर की चीज़ें पता होनी चाहिए, क्योंकि आप करंट पढ़ रहे हो, इतने दिन से न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, आपको ये नहीं पता कि भाई रशिया के साथ किसकी लड़ाई चल रही है, कौन किस चीज़ के लिए वॉर लड़ रहा है, क्या क्या जेनेसिस क्या था, क्यों शुरू हुई थी, तो मतलब ऊपर ऊपर से आपको पता होना चाहिए। कोई भी रिसेंट गवर्नमेंट स्कीम पता हो, इनिशिएटिव जो अभी कोई लॉन्च हुआ हो, नया नया प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ हो, रेल रोड एयरप्लेन का कोई भी कोई भी न्यूज़ बैंक से रिलेटेड, एनपीए से रिलेटेड, कोई कमेटी की फाइंडिंग आई है, कोई रिपोर्ट आई है, कोई भी चेंजेज हुए हैं आरबीआई ने करे हैं, या फिर यूँ मान के चलो Ministry of फाइनेंस ने कुछ रेगुलेशंस डाली हैं, वो क्या है। ऑनलाइन और ऑफलाइन बैंकिंग के बारे में आपको वो मतलब पता होना चाहिए कि भाई वो पूछ सकते हैं कि आजकल ऑनलाइन बढ़ रही है, इसके क्या नेगेटिव हैं, कैसे उनको काउंटर करें, फ्रॉड्स के केसेज इतने हो रहे हैं, क्या हमें ऑनलाइन पे जाना चाहिए, क्यों ना हम ऑफलाइन पे अटके रहें। तो मतलब हर चीज़ के लिए एक मैच्योर आंसर होना चाहिए आपके पास। और दूसरा, ये गलती मत करना भाई, किसी भी टॉपिक पर ब्लफ मत करना। अगर ब्लफ करोगे ना तो आप पकड़े जाओगे, और पकड़े जाओगे ना तो बहुत पुअर इमेज, बहुत गरीब इमेज आपकी पोर्ट्रे होगी, और गरीब आप नहीं दिखना चाहते उनके सामने एटलीस्ट।
नहीं पता सिंपली से सॉरी, नहीं पता सर, कोई दिक्कत नहीं, हम्बल वे में सॉरी बोलो। दस में से नौ सॉरी भी बोलोगे कोई दिक्कत नहीं है, बट दस में से एक भी सवाल का ब्लफ नहीं करना, ब्लफ पकड़ा जाएगा आपका। तो नहीं पता तो नहीं पता, पता है तो पता है, सिंपल। अच्छा हाँ, बट अगर किसी क्वेश्चन के आंसर में आप ये कह सकते हो कि sir I am not very sure, but जितना मेरे को पता है वो ये है। अगर आप फिर भी अगर हाफ हार्टेड अटैम्प्ट देना चाहते हो, ये मत करो कि आप उन्होंने आपसे सवाल पूछा, आपने जवाब दिया इतना कॉन्फिडेंट होकर और वो गलत था, ऐसा मत करो। अब आ जाते हैं जो बाकी का जो एक सेक्शन बच गया, जीके और बैंकिंग, करंट अफेयर्स और इन सब का। देखिए जो अभी तक आपने प्रिपेयर किया है ना वो मोर देन सफिशिएंट है, जिससे आपने पी और प्री और मेंस क्रैक कर लिया यार, तो इन तीनों चीज़ों के लिए आपको कुछ अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो जो भी पीओ बैंकिंग का सिलेबस है, जो भी आपने बुक पढ़ी है, वही उनको रीरीड करो, कोई नया सामान मत ला दो अपने ऊपर। सेम जीके का है, जो करंट अफेयर के अभी तक पढ़ते आ रहे थे आईबीपीएस आरआरबी के लिए, वही पढ़ो। बट हाँ, स्पेसिफिक फोकस डालो अब के बाद आरबीआई पे, पब्लिक सेक्टर बैंक पे, मॉनेटरी पॉलिसी पे, इसके इफेक्ट क्या है। बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी की बेसिक बेसिक चीज़ें नहीं पता, सीआरआर क्या होता है, क्यों होता है, किस लिए होता है, ये तीन सवाल में ही फंस के खड़े हो जाते हैं वहाँ पे। ये मत करो, डिटेल में प्रिपेयर करो इन चीज़ों को। गवर्नमेंट की कोई भी स्कीम जो कि खास करके बैंक से रिलेटेड है, बैंक के लिए कुछ नई स्कीम लेके आए हैं, मान लो कि सरफासी एक्ट के रिगार्डिंग कोई चेंज हुआ है, मोर्टगेज के लिए कोई एक्ट में कुछ चेंज आया है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पूछे जाते हैं इनफैक्ट, इंट्रोड्यूस करो अपने आप को, tell us about your family, father, mother, sibling, friends, tell your strengths, weaknesses, qualities, why should we hire you, why banking. इन्हीं क्वेश्चंस को हमें यूज़ करना है हिंट स्प्रेड करने के लिए। इसी में हम कुछ ऐसा बोलेंगे कि वो उनसे क्वेश्चन पूछें, एक क्वेश्चन के अंदर दूसरा क्वेश्चन पूछेंगे, दूसरे के अंदर तीसरा क्वेश्चन पूछेंगे, तीसरे के अंदर चौथा। बट ये श्योर कर लेना जो हिंट डाल रहे हो उसके बारे में सब पता हो, नहीं तो ये ये जो हिंट डालने वाली जो चीज़ है ना, ये बैकफायर कर देगी कि आपने कोई चीज़ बोल दी बट आपको उसका पता भी नहीं है। तो अच्छे से प्रिपेयर करो जो हिंट छोड़ने वाले हैं उन बातों के बारे में। एक होता है सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन बड़े पूछे जाते हैं, वो कहेंगे सपोज करो कि आप एक बैंक मैनेजर हो और एक रियल लाइफ सिचुएशन देंगे, उसके अंदर आपको कैसे डील करना है। यही मैं कह रहा था एनालिटिकल स्किल और मैनेजमेंट स्किल। मान लो बैंक में बहुत केओस हो रखा है, लाइन वाइन नहीं लगी हुई, एक प्रेग्नेंट लेडी है, वहाँ पे ओल्ड एज के भी लोग बैठे हैं, कुछ डिपॉजिटर आए हैं, कुछ लोन लेने वाले आए हैं, किसको प्रेफरेंस दोगे? ये कॉमन सी सेंस है, कॉमन सेंस से इसको आंसर करना है। एक पर्सन है जो लोन पे नहीं कर रहा है, आप उसको कैसे कन्विंस करोगे कि भैया पे कर दे? वो आपके अंदर एक आपको बिहेव ऐसे करना है कि अब ऐसे नहीं कि शायद सर मैं उसको ये बोल दूंगा, शायद सर मैं उसको ये बोल दूंगी ना, आप बोलो, आप मैनेजर हो, उन्होंने कहा है कि you are a bank manager, pretend as if you are a bank manager. आप उनको बोलो कि आ, मतलब जैसे आप रियल लाइफ में बात करते हो वैसे आपको वहाँ पे बोलना है।
मान लो कोई पूरे का पूरा गांव है जो कि कुछ पर्टिकुलर लोन नहीं दे रहा, मान लो किसी का कुछ है, कोई इस तरह का लोन है जो एक पर्टिकुलर एरिया में चलता है, वो नहीं पे कर रहे हैं, तो आप उनको कैसे कन्विंस करोगे, ठीक है। अभी भी हाँ दोस्तों, इसके बाद ना मैं काफ़ी सारी वीडियोस बनाने वाला हूँ जिसमें जैसे अभी जो दिमाग में आ रही थी वो मैंने चीज़ें लिख दी हैं यहाँ पे। Dos and don'ts in bank PO interview, detailed video आएंगी इनके ऊपर, स्ट्रेंथ क्या होगी, वीकनेस क्या होगी, आप अपनी हॉबीज़ को कैसे क्रिएट करें, वो सब क्वेश्चन क्या होंगे, बैंकिंग से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं उनको कैसे आंसर करना है, ड्रेस कोड क्या है, और कुछ जो है ना बेसिक चीज़ें इंटरव्यू की वो क्या क्या करनी होती है आपको, वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद भी आपके अगर कोई डाउट्स हैं, कोई आपकी क्वेरीज हैं, कोई आप स्पेसिफिक टॉपिक चाहते हैं कि उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊं, तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में भेज देना, ठीक है। और दोस्तों जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करो, आप जैसे ही किसी दोस्तों का भला हो जाए शायद। तो thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।